नमस्कार आप देख रहे हैं दन्यू सुपीन, मैं हूँ आपके साथ इतिकार शर्मा पिछले साथ 14 जून 2020 को तॉलिवोड की एक ऐसी ख़बर सामने आई जिसने पूरे देश को हिला कर लग दिया था जे हां वो ख़बर थी शुशान सिंग राजपूत सोसाइब केस की शुशान सिंग ने दुनिया को करीब 18 मिने पहले ही अलविरा खेह दिया था लेकिन अभी तक उनके कातिन और कत्ल की गुथी स्तुलज नहीं पाई है लेकिन ऐसा क्या हुआ कि देश साज बाद शुशान सिंग राजपूत एक पर फिर सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो गए इससे जानने के लिए बने रहे हमारे साथ शुशान सिंग राजपूत की कहानी प्यार भरोसा और वार के इर्दगिर्द लगती है लेकिन शोशल मीडिया के मुताबिक ये कहानी ड्रक्स, अंधुश्वास और धुके की है सच क्या है ये तो अभी तक किसी को भी नहीं पता क्यूंकि पिछले 18 महिने से महरास्ट पुलिस, बिहार पुलिस और स्पेशल टास्क फोर्स इस केस पर लगातार काम कर रही है लेकिन वो भी अभी तक सच्चाई का पता नहीं लगा पाई है शुरुवाती जाच में शुषान सिंग राजपूत की कहानी ड्रक्स से रिलेट की गई थी कुस सबूत भी मिले थे लेकिन वो भी कातिल तक पहुचाने के लिए काफी नहीं थे शुषान सिंग राजपूत की गल्फरिंड रिया चकरवर्ती पर भी गंबीर आरोप लगे कहा गया कि रिया ने शुषान को ड्रक्स की लत लगाई थी यह आरोप शुषान के परिवार ने ही रिया पे लगाए जिसकी जाच के लिए बिहार पुलिस महरास्ट भी आई थी जिसके बाद रिया चकरवर्ती को गिरफतार भी किया गया था रिया चकरवर्ती के कुछ महीने हिरासत में रहने पर कई फिल्मी सितारों का नाम ड्रक्स से जोड़ा गया लेकिन किसी के खिलाफ कोई पुकता सबूत नहीं मिले वहीं शुषान सिंग राजपूत के दोस्त और उनके फ्लेट में साथ रहने वाले सिधार्थ पिठानी अभी भी पुलिस हिरासत में है उन्होंने कोट से दो बार जमानत के लिए याचिका भी दायर की लेकिन कोट ने दौनों बार ही याचिका को खारिज कर दिया अब आपको बताते हैं कि सोशल मीडिया पर शुषान सिंग राजपूत क्यों ट्रेंड कर रहे हैं इसकी वज़ा है जनता का प्यार और नियाए पालिका की देरी पर सवाल 14 दिसंबर 2021 को शुषान सिंग राजपूत की बहन ने दिल्ली के जंतर मंतर पर केंडल मार्च इनकाला बहन प्रिंका सिंग ने अपने भाई को नियाए दिलाने और जस्टिस फॉर शुषान सिंग राजपूत के नाम से केंडल मार्च का आयोजन किया जिसके बाद लोगों ने सोशल मीडिया पर इस हैस्टेक का यूज करना शुरू कर दिया लेकिन अभी भी सवाल यही है कि आखिर किसके कारण शुषान सिंग राजपूत ने इस दुनिया को अलविता कहा देश और दुनिया की बागी तमाम खबरों के लिए देखते रहे है दन्यों सुप्रीन नमस्कार